मेरा नाम है या दिन तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो के साथ तो आज के वीडियो में हम देखने वाला है प्रिंसिपल ओफ एंक्रीज ओफ एंट्रॉपी ये टॉपिक एक्जाम में बहुत बार पाच से आट माग के लिए थियरी में पूछा जाता है क्योंकि इस इसका डेरिवेशन भी सॉल्फ कर सकेंगे एंट्रॉपी पर आपको कुछ भी डाउट है तो मेरा एंट्रॉपी पर वीडियो है तो आप प्लीज जाके उसे चेक आउट कीजिए फिर यहां पर आए तब कि आपको और भी अच्छी से समझ में आ जाए तो अभी हम देखते ह प्रिंसपल ऑस एंट्रॉपी क्या होता है कि जब भी एंट्रॉपी हुए एंट्रॉपी क्या होता है डिट्रेंस्अफ पॉइंट ऑफ करते हैं और हमने देखा है कि क्लॉश्यर जो ईकॉलेटी है वह हम यह बताता है कि iets डvellटा एस ऐक तो अभी जब एक सिस्टम को हम isolate कर दे है अभी समझ यह जो heat है तो वो क्या हो जाएगी will be dq will be equals to 0 क्यूंकि हमने system को isolate कर दिया उसमें से कुछ भी heat transfer नहीं होगा तो इसकी वज़े से जो यह q है वो 0 हो जाएगा और यह equation क्या बन जाएगा फिर यह total 0 हो गया तो delta s will be greater than or equals to 0 अभी यह equal और greater कब है तो जब भी delta s वो होता है isolated तो अभी देखते हैं कि delta s जो है वो क्या हो गया यहाँ पर greater than or equals to 0 क्योंकि यह पुरा term 0 हो गया तो वो 0 हो जाएगा अभी यह जो 0 है वो equal to है यह greater है वो किसे पता चलेगा तो जब भी system reversible होता है reversible तभी delta s is equals to 0 और जब भी system irreversible होगा तभी delta s will be greater than 0 तो यह conditions हमें याद रखने है reversible और irreversible के लिए तो फिलाल जब theory में आपको पूछा जाएगा तो सिर्फ इतना लिखना है और इसके साथ जब explain करते है एक्जाम में या फिर जब एक्जाम में question आता है तो हमें उसके एक छोटा सा derivation भी बताना पड़ता है तो वह है यह derivation तो इसके लिए पहले हम यह graph बनाएंगे p versus v that is pressure versus volume का तो इसमें हम दिखते है कि एक process लिया है 1 to 2 तो उसके लिए जो process किया path है वो हमने random लिया है that is a random process जो कुछ भी हो सकता है मतलब हमें पता ने reversible या irreversible कुछ भी लेकिन 2 to 1 जो है आर लिया है जो हमने reversible process consider किया है तो यह system है और यह जो उसका outer है वो surrounding है तो हम दिखते है इसमें derivation में है क्या तो by clausus inequality जो मैंने बताया है आपको पहले उसके ठियर उसका जो derivation है उससे हमने यह derive किया था that is cyclic integral of dq by t is less than equal to 0 तो अभी हम जब एक process के लिए consider करते है तो यह limits दिया हमने 1a to 2a वैसे ही जब arc process के लिए consider किया है तो 2r to 1r जो reversible process है उसके लिए अभी यह जो मैंने लिखा है यहाँ पर इसको समझने के लिए थोड़ा ध्यान दिजिए यह हम particular system के उपर consider नहीं कर रहे हमने पहले surrounding को consider किया तो surrounding क्या कर रहा है heat reject कर रहा है system में इसलिए surrounding negative हो गया और वही पर जब system को हमने consider किया तो system में क्या हुआ कि system नहीं से heat बाद में reject किया है तो इसलिए वह system negative हो गया तो यह दोनो negative signs में confuse मत होई है यह अलग-अलग point of view से यह system surrounding point of view से है और यह system point of view से है ओके तो यह दोनो entropy हमने लिखे है यहाँ पर तो that is minus delta as surrounding और फिर minus delta as system is less than equal to 0 जो यह equation में हमने डाल दिया फिर हमने देखा कि यहाँ पर यह जो sign conventions है वह हम इस side लेख जाएगा और addition हो जाएगा और surrounding plus system हमें मिलता है universe तो हमेशा universe का entropy रहेगा वह greater than 0 that is it will be always increasing और more than 0 तो यह था concept principle of increase of entropy का यह भी बहुत बार इसा हमें पूछा गया और बहुत ही easy concept है easily score कर सकते हो so hope आपको वीडियो पसंद आयोगा और समझ भी आयोगा तो like कर रहा ना भूले और subscribe करें हमारे चैनल को इसके notes आपको हमारे website पर भी मिल सकते हैं तो website भी चेक कीजिए that is lastmomentutions.com so till then thank you कर दो कर दो